तो दोस्तों आज मैं और निशा निकले हैं इविनिंग की जॉग पर आज दसल इस्टर का दिन है जो की वेस्टन कंट्रीज में एक बड़े फेस्टिवल के रूप में माना जाता है तो आंतर पर गुड फ्राइडे जो की फ्राइडे होता रिस्टर हमेशा मंडे को आता है त तो यह दो चुट्टिया मिलती है इस तरह से यहां पर चार दिन की फ्राइडे सेटेडे संडे मंडे चुट्टी मिल जाती है तो हम जिस एरिया में रहते हैं मिल्टन कीन्स में उसमें एक जगा मैंने पिछली बार आपको दिखाई थी ओल्ब्रूक जो की पिछले आप चेक कर सकते हैं अभी उसी के बगल में राइट में यहां पर कोई लेक दिखा रहा था तो गूगल मैप देखके हमने सोचा कि हम इस लेक के एरिया को एक्स्प्लोर करते हैं तो चलो चलते हैं और मैं दिखाता हूं आपको यह लेक कैसी दिखती है निशा बताओ यहां पर लेक स्मिर्ट में क्या क्या है इजुँ एक की लेक प्र Evans का Information थीर्ट्र क्या है यह लेक ऑन दुग नहीं से तंटन से देखऊँ गया और जो यह यह लेकए यह 180 कि ओनर यहां से आए तो इस एरिया को कहते हैं नोल हिल और हम आ रहे हैं ओल्ड बूप की तरफ से जो की यहां नीचे है अब हम लावटन की तरफ लावटन की तरफ लावटन और इसके अपोजट में विंटर हिल है सो हम इन लेक्स को एक्स्प्लोर करते हुए और लाउटन पहुंचेंगे लाउटन से राइट लेते हुए हम विंटर हिल होते हुए मिल्टन कीन सेंट्रल की तरफ निकल जाएंगे येस सो लेट्स गो चेक इट आउट नाइस बेंच लगा रही है और देखो छे बजे अभी भी दूब कितनी उपर है कल साड़े आठ बजे तक उजाला था यहां पर पर सोचना नहीं पड़ता पीबी में निकल जाओ जॉब करो रन करो टायकल करो लोग यहां पर फिशिंग कर रहे हैसे फिशिंग पॉइंट है येस यहां पर फिश आप फिशिंग कर रहे हुए ह। आपको शोर नहीं करना होता नहीं तो फिश आती नहीं तो बहुत आपको silently इस काम में आपको बैठना होता है तो बहुत बड़ी लेग नहीं है चोटी ही लेग है पर यहां पर यह बेसिकली मैनमेड लेग हैं जो की पानी के रिजर्वायर बना रखे हैं अपनी अपनी कम्यूटी के लिए और बहुत जगपो आप मिलेंगी यह इसके आसपास इनोंने आम तर पर ग्रीन एरिया कवर किया हैं कई लेक ऐसी होती है जिनमे आप स्विम कर सकते हो तो वाट्र अक्लिटी कयाओं को स्विमिंग को इसमें कर सकते हो तो एक तरह से ये एक community जो इनोंने यहां पे create की भी है यह एक बहुत beautiful तरीके से इस community को बचाया हुआ है इसमें आपको गाओं का लिक भी दिखता है यहां पे आपको शहर की भी पूरी feeling आती है facilities सारी यहां पे इन्होंने बनाई हुई होती है क्या देख रहे हो अभी हम यहां पे है और पासी में बहुत बड़ी और यह किसी और दिन का हम साइकल से इसको एक्सप्लोर करेंगे शायद अभी तो हम अपना लाउटन देखते हुए शायद विंटर हिल की तरफ निकल जाएंगे क्योंकि वापस मिल्टन की सेंट्रल पहुंशने में भी हमें टाइम लगेगा तो यह व्यूविंग माउंड है जिस पर आप चड़ सकते हो उपर उस टीले पर आप जा सकते हो और वहां से आप इसकली आसपास का जो एरिया है उसको देख सकते हो जगा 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 पे बोर्ड बनाए वह हैं यहां प पूरी पूरी लेक और यहां पर एमर्जेंसी नंबर इनों ने दिया हुआ होता है जो कि बहुत कुछ रिस्पॉंस जिस से आता है और आपको बतायवा होगा कि अगर बच्चे हैं आपके साथ में तो उनका स्पेशली ध्यान रखे और पानी काफी डीप हो सकता है इसमें इन लेक में फिलाल अलाओ नहीं है और आपको वाटर में घुसना अलाओ नहीं है अब है है अब है अब है वहाँ पर देखिए लोग बेंचेज में उपर बैठे वे अपनी किताबे पट रहे हैं अपनी फैमली के साथ बैठे वे और यहां पर लोग अपने बड़े- उन कुते गुमा रहे हैं अच्छा बेबी है बच्चा है हाँ यहां पर घास बहुत साफ रखी विये वेल ग्रूम्ड घास रखी विये तो वहां पर बच्चे शरारत कर रहे हैं खेल रहे हैं कूद रहे हैं आपको करना एसे ओके लेट्स ट्राइब आट पर दोड़ के दिखाओ कमान रं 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 जल्दी से जल्दी से दस सेकिंड में उपर पांचो कमान एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस वेकूल से अएफिडों प्राइब विल्सी, मैं रं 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 mesmo अएखिव रं यहां पर इसे किसी तरह के स्टोर है या प्राइट प्राइट प्रॉपर्टी है पर यहां से मिल्टन की सेंट्रल आपको दिखाई दे सकता है यह देखिए दूर वहां जो हाई राइस दिख रहे हैं और साथी में देखिए कि कितना ब्राइट पार्क और सामने टियर ड्रॉप लेक्स हैं और बच्चे देखिए कैसे यहां पर खेलते रहते हैं तो आप देख पाएंगे कि यहां पर लोग जो है इस पार्क में आ रखें हैं और फुटबॉल यहां पर खेला जा रहा है तो अभी एक डेट महीने पहले तक ही इन पेड़ों पर बिल्कुल भी पत्ते नहीं थे बिल्कुल सुखे पेड़ थे चारो तरफ बहुत ही बैरन फीलिंगे दे रहा था लेकिन देखिए अब जैसे गर्मिया आती है तो यहां पर मौसम काफी सही हो जाता है वैसे बाहर जैकेट हमें पहननी पड़ रही है ठंड के लिए हल्की पतली जैकेट लेकिन अभी ठंड है और बीच-वीच में ठंड लॉट के जरूर आती है पर अब लगता है समर आ चुकी है तो हम यह लाउटन की तरफ जा रहे हैं अरे साइड से रास्ता है इसमें मैंने इसा अंडर पास पहली बार देखा है दोनों तरफ से रास्ते हैं और हम लाउटन की तरफ जाएंगे और देखेंगे कि वहां पे लोगों के घर किस तरह के हैं और किस सबस्तवर है और किस तरह का एरिया प्लिक स्बेसी वहां पे retro प्रिएंट किए हुए हैं ज़ाएश कितने सुन्दर लेक च्छोटी सी लेग यह भी है बेसिकली जो उपर उपर जिस तरह से हम आए हैं और जो लेक हैं उनको छोड़ा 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 बांध बने वे हैं और उसके बाद सम्हाव वो पानी यहां आ रहा है और यहां से नीचे निकलता हुआ आगे के एरिया में जा रहा है इसे ही कुछ एरिया हमने बट नैच्रल एरिया यह तो मैनमेड हैं ऐसे ही कुछ एरिया जो है हमने अंडमान में भी एक्स्प्लोर के थे तो अगर आपने अंडमान का व्लॉग नहीं देखा है उसको जरूर देखें इस नाइस बेंच और लोग बैठे भी में आप पूरी समर में आस आते हैं और साथ में लेक का मैप दिखाया हुआ है और टियर ड्रॉप लेक में कौन-कौन से इवेंट होते हैं किस तरह के बर्ड अगर आपको देखने को मिलते हैं वह भी बताए हुए हैं यहां पर इवेंट्स हैं जैसे कि वाकिंग फेस्टिवल ह अगर सकते हैं चुटिव में आप यहां पर क्या कर सकते हो आपको इन्वार्मेंट को कैसे प्रोटेक्ट करना है मैराथन जो यहां पर होती है उनके बारे में इन्फोरमेशन है तो यह काफी अच्छा हैपनिंग एरिया है बहुत सारी एक्ट्विटी करने के लिए है इस ए आपको एक बेचारा डिलीवरी रोबोट भी दिखाई देगा लगता है उसकी बैटरी खदम हो गई है पता नहीं क्यों खड़ा है इस तो डिलीवरी रोबोट है यहां पर जैसे हमारे यहां पर इंडिया में लोग आपका खाना पीना डिलीवर करने आते हैं सुही में इस तरह के आपको बहुत सारे डिलीवरी रोबोट दिखाई देंगे यह राक क्रॉस करने का तो यह कम्यूटी है यहां पर खर्षपन कादा तो यह बद्सक्राइब करेंगे अब भी जएक्श्या हना निदी है तो टोड़ है गार्वा बाएज़ पीना दोड़ है तो यह पाल हीज़ आपकाद की तो भाएज़ दिखाईब आपकाद करॉसचे पर आपकोड़ हम आपका तूर निदीवरों देग, तो यह पूल आ गया है और आगे देख रहा है आपको बहुत बड़ा Milton Keynes का train station यह train station बहुत बड़ा है यहां से fast train आपको right side को मतलब इस तरफ को यह side लंडन के लिए मिल जाएंगी यह देखिए आप गाड़ियां कितनी तेज भागती है फिलाल तो आप पहले गाड़ी देखे तो इस तरफ से देखिए आपको दिख रहा हुआ कि यह जो lane है left से आ रही और highway पे मिल रही है तो उस lane पे जब आप चलाते हैं तो आपको पहले speed build करनी होती है highway के बराबर जो कि 70 mile per hour है और बहुत तेजी से इस highway में merge करना होता हुए यह देखते हुए कि आप right side पे traffic का ध्यान रखें तो देखिए लोग speed build कर रहे हैं और एकदम से highway पे merge हो रहे हैं और साथ में इस बात का भी ध्यान रखते हैं कि कोई गाड़ी आपके पीछे से आगे से आ रही है तो उसका भी ध्यान आपको रखना होता है हाँ हाँ बस ऐसी लोग बैसिकली नहीं रात में ना लोगों को क्योंकि लोग जो स्कूटर है जो आगे खड़ा हो रखा है इस पर आते हैं लोग तो इससे टक रहे हैं न तो इसके लिए यह लाइट इस तरह से यहां पे देखो बनी हुए दूसरा यहां का जो बड़ा इस पॉपुलर कॉंसेट है वह ये हैं इनको यह लाइब से चलने वाला स्कूटर हैर यह लाइम छलता है और यह है कि और और आप है वॉइBS उससे ये चलता है, इसको दो लग दरसल ये इलेक्ट्रिक स्कूटर है, इसके बैटरी लगी होगी, इसके उपर आप खड़े हो सकते हैं, लगबग 4-5 km, 7 km तक 10 km तक इसकी एक रेंज होगी, जहां तक आप इसको हायर कर सकते हैं, स्कैन करके, QR कोड इसके लगा होता है, इसक सकते होगा, कैब से नहीं पहुंच सकते हैं, जो बहुत एक्सपेंसिव होती है, तो एक बड़ा पॉपुलर कॉंसेप्ट, इसका है, निशा खड़े होके दिखाना है, इसके 21% बैटरी लफ्त है, और मैं भी ये सीखूंगी, क्योंकि यहां पे लोग बहुत यूज करते है और च्टेंसburg काफीद्ध काफी सब्सक्राय के लफ्त है, तो इसके जैनल लगाोगा, इसको जो एक कमपनींकरती है, जो जो एक चार्ज़ करतें हैं, लिए घर जगह में, सबस्तों इक हम्होंकि रिमस्तर ने जमाट है, इसको रापत्तों समयल, कालेंट है, वापस ले जा आपको आराम से मिल जाते हैं तो यह मिल्टन की इन सेंट्रल का आपको ट्रेंड स्टेशन दिख रहा है और साथ ही में यहां पे बसेज भी चलती है इसी एरिया से यहां पे पार्किंग स्पेसेज भी अवेलेबल है अगर आप पिक अप और ड्रॉप के लिए लोगों के लिए आ रहे हैं और यह ट्रेंड स्टेशन है काफी बड़ा और काफी कंस्ट्रक्शन भी यहां पो यहां पे आपको दिखाई देगा होता हुआ यह शायद ओफिस जिन रहे हैं